हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। आपकी इसी पढ़ाई को आगे बढ़ाते हुए आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक नया पाठ, एक नया अध्याय, जिसका शीर्षक है आ रही रवि की सवारी। बच्चों, रवि यानी कि सूर्य का पर्यायवाची शब्द है, यानी कि कौन आ रहा है? सूर्य की सवारी आ रही है, यानी कि यह प्रातःकाल जब सूर्योदय हो रहा है उस समय का वर्णन इस कविता में किया गया है। तो आइए बच्चों, सबसे पहले इस कविता का परिचय जान लेते हैं। प्रस्तुत कविता के माध्यम से कवि ने प्रातः समय उगते हुए सूर्य का वर्णन किया है। सुबह होते ही सूर्य धीरे धीरे उदय होता है। उस समय का दृश्य बहुत ही सुंदर होता है। सूर्य से आने वाली किरणें धरती पर फैल जाती हैं। पक्षी अपने घोंसलों में चहचहाने लगते हैं। इस प्रकार के दृश्य का वर्णन एक कवि ही कर सकता है। इस कविता में कवि ने बहुत ही सुंदर शब्दों का प्रातःकाल में वर्णन किया है। मानो फूल, कलियां, पक्षी आदि खिलखिलाकर सूर्य के स्वागत करने को तैयार खड़े हों। तो आइए बच्चों, इस कविता को शुरू करते हैं। आप लोग भी ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। आ रही रवि की सवारी, नव किरण का रथ सजा है, कली कुसुम से पथ सजा है, बादलों से अनुचरों से स्वर्ण की पोशाक धारी, आ रही रवि की सवारी। तो बच्चों, प्रस्तुत पंक्तियों में कवि कहता है कि क्या हो रहा है? आ रही है रवि की सवारी, यानी कि सूरज आने की तैयारी चल रही है। सूरज अपने किसमें, अपनी कार में या अपनी गाड़ी में क्या करना कर रहा है? धरती पर आने के लिए तैयार हो गया है और उसकी सवारी सज चुकी है। नव किरण का रथ सजा है। तो उसका रथ किससे सजा है? नव यानी नई नई किरणों से उसका रथ। जैसे आप लोग के पास कार होती है, है ना, कहीं जाने के लिए, या साइकिल होती है, तो ऐसे ही सूरज के पास क्या है? उसकी सवारी है रथ, और वो किससे सजा हुआ है? नई नई किरणों से। कली कुसुम से पथ सजा है। कली कुसुम यानी कि कली यानी कि पुष्प यानी फूल की जो कली है उससे पथ यानी कि रास्ता उसका सज गया है। जिस रास्ते से वो रथ गुजरेगा सूर्य का, वो कैसे सजा हुआ है? फूलों की छोटी छोटी नन्ही नन्ही कलियों से। बादलों से अनुचरों ने स्वर्ण की पोशाक धारी। तो बच्चों, अनुचर यानी कि सेवक। बादलों से अनुचरों ने यानी कि क्या है, जिसके सेवक कौन है? बादल हैं। बादल क्या बने हुए हैं? उनके सेवक बने हुए हैं। स्वर्ण की पोशाक धारी, पोशाक यानी कि पोशाक क्या होता है? आपकी ड्रेस। तो क्या है? स्वर्ण यानी सोने के जैसी, सोने के जैसे कपड़ों को, ड्रेस को, वस्त्रों को पहनकर कौन आ गए हैं? जो सेवक हैं बादल, वो आ गए हैं। आ रही रवि की सवारी जब प्रातःकाल होता है और सूरज इस धरती पर आता है तो कैसा दृश्य होता है इन पंक्तियों में वो बताया गया है। तो बच्चों आगे बढ़ते हैं। विहग बंदी और चारण गा रहे हैं कीर्ति गायन, छोड़ कर मैदान भागी तारकों की फौज सारी, आ रही रवि की सवारी। तो बच्चों कवि इन पंक्तियों में कहता है कि विहग यानी कि पक्षी, चारण यानी कि चारण कौन होते हैं? पहले के जो समय था उसमें राजा महाराजा होते थे तो उनके दरबार में कवि होता था जो राजा की वीरता का क्या करता था, गुणगान करता था, उसको कहा जाता था चारण, यानी कि राजा का राजकवि जो उसकी वीरता का वर्णन करता है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, विहग बंदी और चारण गा रहे हैं कीर्ति गायन। यहाँ पे क्या है, जो चारण लोग हैं, विहग यानी कि जो पक्षी हैं, वो क्या कर रहे हैं, सूरज की कीर्ति का गायन, कि सूरज कितना महान है इसको गा गा करके बता रहे हैं। छोड़कर मैदान भागी तारकों की फौज सारी। और क्या है, जो रात्रि में आकाश मंडल पर जितने भी तारे थे उनकी जो फौज थी वो सारी मैदान छोड़कर भाग गई है, यानी कि रात अब खत्म हो रही है। आ रही रवि की सवारी, जैसे ही इस धरती पर सूरज की सवारी आने को तैयार हो गई। तो बच्चों आगे बढ़ते हैं। चाहता उछलू विजय कह, पर ठिठकता देख कर यह, रात का राजा खड़ा राह में बनकर भिखारी, आ रही रवि की सवारी। तो बच्चों इस प्रस्तुत पंक्तियों में कवि कहता है चाहता उछलूं विजय कह। वो क्या कहता है, मैं चाहता हूं कि मैं क्या कहूं, विजयी हो गया हूं ऐसा कह करके मैं उछल पड़ूं, पर ठिठकता देखकर, यह ठिठकता यानी कि लेकिन मैं रुक जाता हूं। क्या देखकर? मैं यह देखकर रुक जाता हूं कि रात का राजा खड़ा है राह में बनकर भिखारी। तो जो रात का राजा था वो क्या है, राह यानी कि रास्ते में भिखारी बनकर खड़ा हो गया है। कब? जब आ रही है रवि की सवारी, यानी कि जब इस धरती पर सूरज की सवारी आने की तैयारी हो चुकी है, यानी कि जब सूर्योदय का समय हो चुका है। तो बच्चों कैसी लगी आपको ये कविता? आशा करती हूँ कि आपको बहुत पसंद आई होगी और प्रातःकाल के जो प्राकृतिक दृश्य हैं उनका भी आपने आनंद लिया होगा। तो बच्चों इस बहुत ही सुंदर कविता के जो लेखक हैं, जो कवि हैं, उनका नाम है हरिवंश राय बच्चन जी। तो बच्चों आइए अब इस लेखक के बारे में जानते हैं और उनकी प्रमुख कृतियों के बारे में भी कुछ जानकारी ले लेते हैं।
तो बच्चों, अब हम जानते हैं इस सुंदर सी कविता लिखने वाले लेखक के परिचय के बारे में। तो बच्चों, डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन का जन्म 1907 में इलाहाबाद में हुआ था। इन्हें कविता के यशस्वी गायकों में गिना जाता है। इन्होंने प्रयाग विश्वविद्यालय से अंग्रेजी में स्नातकोत्तर व कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से पीएचडी की उपाधि प्राप्त की थी। इन महान सुप्रसिद्ध हिंदी के गीतकार हरिवंश राय बच्चन का निधन 18 जनवरी 2003 को मुंबई में हुआ था। इनकी मुख्य रूप से कविताएं हैं मधुशाला, निशा, निमंत्रण, प्रणय, पत्रिका, मधुकलश, एकांत संगीत, तरंगिणी, मिलन यामिनी, बुद्ध और नाचघर, त्रिभंगिमा, आरती व अंगारे, चाल समेटा आदि। तो बच्चों, कैसी लगी आपको ये कविता? आशा करती हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आई होगी और आपने रचनाकार का परिचय भी अच्छे से समझा होगा। तो बच्चों, ऐसे ही पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और हाँ, इसका अभ्यास भी जरूर कीजिए।